तो गाइस क्या हाल चाल है तो मैं स्मतागर्ग मेरे यूटीब चैनल स्मतागर्ग एंटर्टेइन्मेंट पर फिर आप सभी के साथ हूँ बिग बॉस सीजन 3 जी हां ओटीटी प्लेटफ़र्म जहां से यूटूबर्स आंड जो कंटेंट क्रेटर इंफ्लेंसर हों सभी को लाया गया था और सब अलग अलग काटेगरी अलग अलग कह सकते हैं जिनका अलग अलग इंट्रेस था कुछ डांसिंग थे कोई बड़ा पाउगल थी कोई नेजी दबबार रैपर था कोई एक्टर था टीवी एक्टर था सो यह सब तो चलो दोस्तों बात चलती रहेगे अभी मैं बात करने इसलिए आई हूँ जी यहां वन मोर एविक्शन हो चुका है जी यहां दिखने में तो बहुत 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 हैं लेकिन उसका जब बोलने का अंदाज है ना ऐसा लगता है कितना मायूस ट्राइप का मतलब वो हैपनेस नजर नहीं आती है वो excitement नहीं आता है जब वो बात करता है और यही चीजे हमको बिग बॉस में यही performance देखने को मिली बस हर बात पे लड़ना जगड़ना बोड़ी दिखाना अगर नेजी अच्छे से खेलते हैं तो अपने लुक का वो प्रॉपर यूटलाइजेशन कर सकते थे तो इसी के साथ उनका एक्षन हो चुका है आप इस पर क्या कहना चाहते है तो अब बिग बॉस में दो लोग रह गये हैं सना मक्बूल और नेजी दबा तो सना मक्बूल सना मक्बूल जो कि अल्रेडी एक अक्टरस है तीवे अक्टरस है नेजी दबा जो कि एक रैपर है गली बॉइ जो करके एक मूवी आई थी उसी के उपर जहां तक लोग बोलते हैं सो नेजी दबा के लिए भी सभी लोग आसार लगा रहे हैं कि वो बिनर हो सकता है सना पर आपकी क्या रहा हैं आपकी क्या व्यूस हैं यह जरूर बताएगा एंड वर्न मोर इंपोर्टन थेंग डू लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब माई यूटी चैनल थाकि सो मच